नमस्कार, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे से और खैरियत से होंगे। तो आज मैं prakash bharti का नया नॉवल teen Khoon स्टार्ट करने वाली हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग इसे पसंद करेंगे और सुनेंगे इसे और अपने कमेंट्स भी देंगे। तो शुरू करते हैं prakash bharti ka novel teen Khoon। कमलकांत उस वक्त डांगरी पहने एक कार के नीचे लेटा हुआ था जब पणजी से कोलवाल जाने वाली आखिरी बस मुश्किल से एक मिनट उसकी वर्कशॉप के सामने रुकने के बाद आगे बढ़ गई थी। बस से उतरने वाली इकलौती सवारी एक लड़की थी। बस गुजर जाने के बाद भी वो अनिश्चित सी खड़ी थी। उसके दाएं बाएं दो बड़े बड़े सूटकेस रखे थे और जिस ढंग से वो रह रह कर एक पैर से दूसरे पर पहलू बदल रही थी, उससे उसकी बेचैनी साफ जाहिर थी। कार के नीचे लेटे कमलकांत को अपनी उस स्थिति में लड़की के गोरे पैरों के आसपास कसे ऊंची एड़ी के सफ़ेद सैंडल और घुटनों से तनिक ऊपर तक डेनिम की नीली जीन्स ही दिखाई दे रही थी। लेकिन वो विश्वासपूर्वक कह सकता था, उन पैरों, सैंडल्स और जीन्स की स्वामिनी उसके लिए पूर्णतया अपरिचित थी। कमलकांत को अब ज़िंदगी में दो ही चीज़ों से खास लगाव रह गया था, अपनी मोटर वर्कशॉप और औरतें। और इन दोनों ही चीज़ों के मामले में उसे बराबर भरपूर कामयाबी हासिल हुई थी। ढाई साल के अरसे में गोवा के शिवोली नामक उस शहर की जितनी कारें उसकी वर्कशॉप में ठीक होने आई थीं, लगभग उतनी ही लड़कियां भी इस वक्फे में उससे संपर्क में आ चुकी थीं। लेकिन जिस तरह अपनी वर्कशॉप में आई हर एक कार की उसने कंप्लीट ओवरहॉलिंग नहीं की थी, ठीक उसी तरह अपने संपर्क में आई हर लड़की के साथ उसने वो रिश्ता भी कायम नहीं किया था जिसके लिए शीलता की दायरे की सबसे पहली और ज़रूरी शर्त होती है, पूर्णतया एकांत। कमलकांत कारों और लड़कियों के मामले में समान रूप से अनुभवी था। वह कार का नुक्स ढूंढकर उसे ठीक करने में जितना माहिर था, उतनी ही महारत उसे लड़कियों का मिजाज भाप कर उसी के मुताबिक उनके साथ व्यवहार करने में भी हासिल थी। यही वजह थी कि ना तो कभी किसी कार के मालिक को उसे शिकायत करने का मौका मिला था और ना ही कभी ऐसी नौबत आई थी कि कोई लड़की उसका गला पकड़ती। उसके तमाम परिचित उसे एक मेहनती, होशियार और खुश मिजाज युवक समझते थे, जबकि लड़कियों की नज़र में वो एक ऐसा प्लेबॉय था जिसने तमाम स्थानीय प्लेबॉयज़ की छुट्टी कर दी थी। कमलकांत कार के नीचे से निकला और तारीफ़ी निगाहों से लड़की की ओर देखा। लड़की खूबसूरत थी, इंतहाई खूबसूरत। अपने हाथों में लगी कालिक पहुंचकर वो निसंकोच लड़की के पास पहुंचा। आप किसी का इंतज़ार कर रही हैं? उसने शिष्ट स्वर में पूछा। लड़की ने सहमति सूचक सर हिलाया। हाँ हाँ, वो भावहीन स्वर में बोली। कमलकांत मुस्कुराया। ऐतराज़ ना हो तो मैं जान सकता हूँ किसका? टैक्सी का?
कमलकांत अब तक लड़की का सर से पांव तक बारीकी से मुआयना कर चुका था। उसके चेहरे की खूबसूरती और अंगों की सुडौलता में कहीं कोई कमी उसे नज़र नहीं आई थी। वो मन ही मन उस सौंदर्य और आकर्षण का अद्भुत सम्मिश्रण की संज्ञा दे चुका था। लड़की का चेहरा हालांकि पूरी तरह भावहीन था, लेकिन जिस ढंग से वो तनकर खड़ी हुई थी और बार बार अपने कंधे पर झूलते चमड़े के हैंडबैग की तनी पर उंगलियां फिराने लगती थी, उससे लगता था कि वो बेचैनी से संकोच में घिरी हुई थी। कमलकांत उसे और ज़्यादा गौर से देखने पर विवश हो गया और जो बात उसे पहली नज़र नहीं आई थी वो अब नज़र आ गई। लड़की की बड़ी बड़ी काली चमकीली आंखों में कुछ ऐसे भाव विद्यमान थे मानो उसे दुनियादारी के बेहद तल्ख तजुर्बों के लंबे दौर से गुजरना पड़ा था। आमतौर से टैक्सियाँ इस तरफ से नहीं आती, उसके लिए आपको फ़ोन करना होगा, वो बोला। फिर तनिक रुकने के बाद कहा, मैं फ़ोन किए देता हूँ, बास्को को आने में करीब दस मिनट लग जाएंगे, तब तक आप। बास्को अभी जिंदा है? मैंने तो सोचा था कि अब तक किसी ने उसे शूट कर दिया होगा। लड़की का स्वर और चेहरा पूर्ववत भावहीन थे, इसलिए कमलकांत समझ नहीं सका कि उसने ये बात मजाक में कही थी या संजीदगी से। अलबत्ता उसकी इस बात से जाहिर था कि वो इस शहर से खासी परिचित थी। अगर आपको उसकी टैक्सी में जाने से ऐतराज़ हो तो मैं आपको लिफ्ट दे दूँगा। मैं सात बजे वर्कशॉप बंद कर देता हूँ और अभी आधा घंटा है। लड़की के चेहरे पर पहली बार संक्षिप्त सी मुस्कुराहट प्रकट हुई। आप यहाँ नए आए हैं? आ, वेल इतना ज़्यादा नया भी नहीं हूँ, ढाई साल हो गए हैं। लड़की ने कमलकांत पर उचटती सी निगाह डाली। डांगरी पहनी होने के बावजूद उसके ऊंचे कद, पुष्ट शरीर और मर्दाना खूबसूरती वाले व्यक्तित्व का अपना अलग आकर्षण था। ढाई साल का ऐसा ज़्यादा नहीं होता, वो बोली। फिर वर्कशॉप की ओर देखने लगी। बढ़िया जगह है। कमलकांत को खाड़ी के सिरे पर स्थित अपनी वर्कशॉप पर गर्व था। दिन रात की कड़ी मेहनत के बाद ही वह उसे मौजूदा हालत में ला सका था। ढाई साल पहले जब वो यहाँ आया था, उस वक्त ये वर्कशॉप एक छोटे और खस्ता हालत शेड तक ही सीमित थी। काम में आने वाले पूरे औजार भी यहाँ नहीं थे, लेकिन अब उसकी काया पलट चुकी थी। नया और अपेक्षाकृत बड़ा शेड आधुनिक औजारों से लैस था। बराबर में एक स्टोर कम ऑफिस नुमा कमरा बना दिया गया था, जिसमें स्पेयर पार्ट्स का खासा स्टॉक रहता था। टेलीफोन की सुविधा मौजूद थी और पिछली साइड को छोड़कर बाकी तीन तरफ से छोटी छोटी चार दीवारी करा दी गई थी। आसपास कोई पेट्रोल पंप नहीं था। अपनी सूझबूझ, भाग दौड़ और प्रयासों से वो करीब छः महीने पहले खुदरा पेट्रोल, डीजल वगैरह बेचने का परमिट भी प्राप्त कर चुका था। वर्कशॉप के पिछड़वाड़े खाड़ी की तरफ उसने एक ऐसा घाट सा बनवा दिया था जहां आकर मछुआरे अपनी फिशिंग बोट्स में डीजल भरवा सकते थे। काम में अपनी मदद के लिए उसने तीन लड़के भी रखे हुए थे, जिन्हें वो कुशल मैकेनिक बना चुका था और जो सुबह नौ बजे से शाम छः बजे तक काम में उसका हाथ बटाया करते थे। सवारी के लिए एक पुरानी जीप भी उसके पास थी।
धन्यवाद, ये अच्छी लोकेशन है, मेन रोड पर है और शहर भी यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, वो बोला। आप मेरे ऑफिस में आराम से बैठिए, मैं अपना हुलिया सही करके वर्कशॉप बंद कर दिए देता हूँ, फिर आपको अपनी जीप से पहुँचा दूँगा। नहीं, बेहतर होगा कि आप बॉस्को को फ़ोन कर दीजिए। कमलकांत अपने ऑफिस की ओर बढ़ गया। जब वो फ़ोन करने के बाद बाहर निकला, लड़की वर्कशॉप के शेड के पास अपने एक सूट केस पर बैठी दिखाई दी। अब उसका चेहरा अपेक्षाकृत साफ और ताज़ा नज़र आ रहा था। उसके भरे भरे होठ भी ज़्यादा सुर्ख लग रहे थे। कमलकांत को आरंभ में यूं लगा मानो इस बीच वो अपने चेहरे पर मेकअप की हल्की सी परत चढ़ा चुकी थी, लेकिन नज़दीक पहुंचने पर उसे ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आया। लड़की के चेहरे की वो ताज़गी और होठों की सुर्खी कुदरती थी। उसकी गैर मौजूदगी में लड़की ने संभवतः अपने चेहरे को रुमाल रगड़ कर पहुंचा था और इस तरह चेहरे पर जमी सफ़र की धूल के निशान साफ हो गए थे। लड़की ने उसके कदमों की आहट सुनकर भी गर्दन नहीं घुमाई। वो सूनी आंखों से कोई डेढ़ मील दूर शहर की ओर जाने वाली सड़क को ताक रही थी। कमलकांत ठीक उसके पास पहुंचकर रुका। चंद क्षण इंतज़ार करने के बाद भी लड़की ने जब उसकी तरफ नहीं देखा तो वो बोली, सॉरी, वो बोला, आप यहीं की रहने वाली हैं? लड़की ने सर हिलाकर हामी भर दी, लेकिन उसकी तरफ नहीं देखा। शायद कुछ दिनों के लिए अपने परिवार से मिलने आई हैं, कमलकांत ने पूछा। लड़की ने धीरे धीरे गर्दन घुमाकर उसकी ओर देखा और खड़ी हो गई। मैं हमेशा के लिए अपने घर लौट आई हूँ। मेरा नाम नलिनी पिंटो है। इस नाम का प्रतिष्ठा कमलकांत के लिए कोई महत्व नहीं था, सिवाय इसके कि उसने सुना था कि मेजर पिंटो नामक एक अपाहिज आदमी शहर से दूर एक टापू पर विशाल इमारत में रहता था, लेकिन वो भी उस मेजर से कभी मिला नहीं था। मेरा नाम कमलकांत है। ऐतराज़ ना हो तो बॉस्को को दोबारा फ़ोन कर दो। उसके स्वर का तीखापन कमलकांत को तनिक अजीब सा लगा। देखिए मिस पिंटो, अगर मेरी किसी बात से आप नाराज़ और उससे कहो कि जल्दी आ जाए। कमलकांत ने इतनी खूबसूरत लड़की यकीनन पहले कभी नहीं देखी थी और अब वो ये भी महसूस करने लगा था कि ऐसे मिजाज वाली लड़की से भी पहले कभी उसका साबका नहीं पड़ा था। वो चुपचाप वापस घूमा और अपने ऑफिस में पहुंचा। टेलीफोन का रिसीवर उठाते वक्त उसकी निगाह खुली खिड़की पर पड़ गई और उसने रिसीवर वापस रख दिया। शहर की ओर से आती बास्को की प्राइवेट टैक्सी उसे दिखाई दे गई थी। वो बाहर निकलकर लड़की के पास पहुंचा। बास्को आ रहा है, उसने कहा। लड़की कुछ नहीं बोली। कमलकांत जानबूझकर गेट की ओर बढ़ा। तभी धूल से अटी एक पुरानी एम्बेसडर कार गेट से भीतर दाखिल हुई और उसकी बगल में आ रुकी। ड्राइवर यानी बास्को कार से उतरा। वो मैले लिबास वाला पतला दुबला मरियल सा आदमी था। उसकी उम्र करीब पैंतालीस साल की थी। अब वो शक्ल सूरत से ही बड़ा काइयाँ नज़र आता था। उसने अपने पतले कूलों पर नीचे फिसलती पैंट ऊपर खिसकाई और गंदे पीले दांत दिखाता हुआ मुस्कुराया।
सवारी कौन है? उसने पूछा। शेड की आड़ में होने की वजह से उसकी निगाह लड़की पर नहीं पड़ सकी थी। कमलकांत ने शेड की ओर इशारा किया। एक लड़की है। बास्को ने इंगित दिशा में देखा तो अपने दोनों सूटकेस उठाए आती नलिनी पिंटो से दिखाई दे गई। तत्क्षण उसकी आंखें चमक उठी। ये ये महिला है? वो व्यंगपूर्ण आवाज़ में बोला। फिर ऊंची आवाज़ में नारा सा लगाया, वापस आ गई हो नलिनी? क्या बम्बई की फिल्म इंडस्ट्री का दिवाला पिट गया है? कमलकांत को बास्को का ये बेहुदा ढंग पसंद नहीं आया, लेकिन उस सड़ियल आदमी से किसी और ढंग की अपेक्षा भी नहीं की जा सकती थी। तुम बिल्कुल भी नहीं बदले बास्को, सूटकेस के बोझ से झुकी जा रही नलिनी बोली। कमलकांत उसकी ओर लपका, लाइए सूटकेस मैं पहुंचा देता हूँ। इन्हें यहाँ यहाँ ही इन्हें ये ही यहाँ से ले गई थी, बास्को बोला, इसलिए इसी को वापस लाने दो। कमलकांत ने कड़ी निगाहों से बास्को को घूरा, फिर नलिनी से सूटकेस ले लिए। कार की डिक्की में सूटकेस रखकर उसने पिछली सीट का दरवाज़ा खोल दिया। अरे ये क्या करते हो? बास्को बोला, ये मेरे साथ अगली सीट पर बैठेंगी। नहीं, कमलकांत ने तीव्र स्वर में प्रतिवाद किया, ये पीछे बैठेंगी। बास्को ने खीसे निपोरी, यहाँ के लिए तुम अभी भी नए हो बच्चे। वो इस ढंग से बोला मानो सचमुच किसी बच्चे को पुचकार कर समझा रहा था। तुम्हें बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। कमलकांत के जी में आया कि उसके मुंह पर जोरदार तमाचा जमा दे, लेकिन खुद को रोक गया। नलिनी पिंटो प्रत्यक्षता पूर्णतया संयत नजर आ रही थी, लेकिन उसके चेहरे पर किसी आंतरिक पीड़ा को खामोशी के साथ पीने की कोशिश के भाव साफ पड़े जा सकते थे। कमलकांत को उम्मीद थी कि फटीचर बास्को की बेहूदगी के लिए वो उसे डांटेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। वो चुपचाप पिछली सीट पर बैठ गई। कमलकांत को एकाएक उसकी विवशता से हमदर्दी हो आई। अगर आपको किसी किस्म की मदद की ज़रूरत पड़े तो प्लीज़ मुझे फ़ोन कर दीजिएगा। कार का दरवाज़ा बंद करने के बाद वो गंभीरतापूर्वक बोला, मेरा टेलीफोन नंबर। मेरी फ़िक्र मत करो। लड़की उसकी बात काटती हुई बोली, चलो बास्को। क्या समझे बच्चे? बास्को ने व्यंगपूर्ण भाव से कहा। अपनी नीचे खिसकती पैंट खींचकर ऊपर की ओर ड्राइविंग सीट पर बैठकर इंजन चालू कर दिया। कमलकांत ने बास्को की तरफ ध्यान नहीं दिया था। वो अपलक लड़की को देखा जा रहा था। बास्को ने कार घुमाकर गेट से बाहर निकाली और शहर की ओर ले गया। कमलकांत वहीं खड़ा रहा। नलिनी पिंटो के व्यक्तित्व और व्यवहार के विचित्र विरोधाभास ने उसकी अपनी उन पुरानी यादों को ताज़ा कर दिया था जिन्हें वो भूल जाना चाहता था।
उस दिन सोमवार था। हफ्ते के बाकी दिनों में नलिनी पिंटो को अपने विचारों से दूर रखने की कोशिश में कमलकांत ने स्वयं को ज़्यादा से ज़्यादा काम में मसरूफ़ रखा था, लेकिन शनिवार की सुबह अचानक ही उसकी ये तमाम एहतियात बेकार साबित हो गई। एक नीली फिएट कार उसकी वर्कशॉप के सामने आकर रुकी। कमलकांत उससे कोई चार पाँच गज के फासले पर ही खड़ा था, लेकिन कार की ड्राइविंग सीट पर बैठे आदमी ने इतनी ज़ोर से हॉर्न बजाया मानो कहीं दूर से किसी आदमी को बुलाना चाहता था। इधर आओ, वो लगभग चिल्लाता हुआ सा बोला। कमलकांत कार के पास पहुंचा। फरमाइए, वो बोला। मैं मेजर पिंटो के पास जाना चाहता हूँ। कार में बैठा आदमी बोला। बता सकते हो वो कहाँ रहता है? कमलकांत उसे गौर से देखने पर विवश हो गया। उस आदमी की उम्र करीब पैंतालीस साल की थी। औसत कद और स्वस्थ शरीर, लेकिन बहुत ज़्यादा आत्मविश्वास से परिपूर्ण। उसका व्यक्तित्व इतना ज़्यादा आकर्षक था और वो इतना शानदार और कीमती लिबास पहने था कि कमलकांत मन ही मन उसके प्रति संदिग्ध हो गया। उसे लगा कि जैसे पहले भी कहीं इस आदमी को देखा था, लेकिन फिर उसने इसे अपना वहम समझकर दिमाग से निकाल दिया। शहर से बाहर किसी टापू पर रहता है, उसने जवाब दिया। कौन से टापू पर? पता नहीं, शहर में आप पूछ लीजिएगा। अजनबी मुस्कुराया। और शहर किधर है? थोड़ा आगे जाकर बाईं ओर जाने वाली सड़क मापुका जाती है और दाईं ओर वाली शिवोली, यहाँ से करीब डेढ़ मील दूर है। और टापू? शहर से गुजरकर पुल पार करने के बाद दूसरी तरफ छोटे छोटे सात टापू हैं। तुम मेजर पिंटो को जानते हो? नहीं, मैंने सिर्फ इतना सुना है कि वो कोई अपाहिज आदमी है। नलिनी को तो जानते होंगे। अजनबी के पूछने का ढंग ऐसा था मानो उसके विचार से नलिनी को न जानना अपने आप में बड़ी भारी हिमाकत की बात थी। नहीं, कमलकांत ने जवाब देकर पूछा, वो कौन है? मेजर की बीवी? अजनबी ने जोरदार कहकहा लगाया। नहीं, उसकी बीवी तो मर चुकी है। फिर वो किसकी बीवी है? मेरी। अजनबी ने इंजन स्टार्ट किया और शहर की ओर चला गया। कमलकांत देर तक नलिनी के बारे में सोचता रहा। उसके पति से हुई मुलाकात ने उसे समझने पर मजबूर कर दिया था कि नलिनी की उस दिन की हालत की वजह काफ़ी हद तक उसका भयभीत होना था। कोई दो घंटे बाद वो जब वही नीली फिएट वापस लौटकर सीधी पणजी की ओर जाती दिखाई दी, कमलकांत उस वक्त भी कुछ अनमना सा था। एक बार फिर उसे ऐसा ही महसूस हुआ था कि इस आदमी को पहले भी देखा था, लेकिन कहाँ, उसे याद नहीं आ सका। दोपहर बाद तक भी वो काम में मन नहीं लगा सका तो उसने हाथ मुंह धोकर कपड़े बदले और जॉन को बुलाया।
गर्मी बहुत ज़्यादा है, मैं घर जा रहा हूँ और तुम वर्कशॉप बंद करके शाम को चाबियाँ साथ ही ले जाना। करीब चौबीस वर्षीय जॉन हेड मैकेनिक था। उसने चिंतित आंखों से कमलकांत की ओर देखा। लेकिन गर्मी से तो आप कभी नहीं घबराते बॉस। बात क्या है, आप कुछ परेशान नज़र आ रहे हैं? वो बोला। कमलकांत को ये सोच कर तनिक खींच सी आ गई थी कि जॉन उसकी बेचैनी को भाप गया था। कोई परेशानी नहीं है। क्या मुझे गर्मी में आराम करने का हक नहीं है? बिल्कुल है बॉस, बराबर है। कमलकांत ऑफिस से निकलकर अपनी जीप की ओर चल दिया। जॉन भी सकुचाता सा उसके साथ चल रहा था। ऐतराज ना हो तो एक बात बोलूं बॉस? कमलकांत ठिठका। बोलो। शहर में एक अफवाह फैली हुई है। कमलकांत ने उसे घूरा। क्या? बास्को को तो आप जानते ही हैं, कितना गलत आदमी है। अफवाह क्या है जॉन? बास्को का कहना है कि आपने नलिनी पिंटो को महिला कहा था। कमलकांत ने असमंजसतापूर्वक उसकी ओर देखा। तो क्या हुआ इसमें? <laughs> दरअसल उसका मतलब था कि नलिनी पिंटो इस काबिल नहीं है कि उसे इस तरह सम्मानित ढंग से पुकारा जाए। हो, कमलकांत ने कड़वाहट से कहा, उस घिनौने आदमी को बकने दो, वो नहीं जानता कि सभ्यता और शिष्टाचार किसे कहते हैं। लेकिन सर, उसने और भी बकवास की है। क्या? वो कहता है कि आपका नलिनी से तगड़ा इश्क चल रहा है। मैं जानता हूँ ये सब झूठ है, लेकिन। कमलकांत अपनी जीप की ड्राइविंग सीट पर बैठ चुका था। हाँ, ये सब झूठ है जॉन, लेकिन अगर ये सच होता तब भी क्या फ़र्क पड़ना था? बड़ा भारी फ़र्क पड़ेगा बॉस, जॉन गंभीरतापूर्वक बोला। आप यहाँ के लोगों को अच्छी तरह नहीं जानते। आप यहाँ नए आए हैं और अपने धंधे को पूरी तरह कामयाब बनाना चाहते हैं। आपकी अब तक की कामयाबी को देखते हुए आपके लिए ऐसा करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, क्योंकि यहाँ के लोग आपको पसंद करते हैं, इसलिए आपसे सहयोग करते हैं। लेकिन अगर इन्हीं लोगों ने आपको नलिनी पिंटो के साथ घूमते फिरते देख लिया तो ये सब आपका बायकॉट कर देंगे। आपका स्थानीय धंधा चौपट हो जाएगा। आपको मिलने वाला बैंक लोन, क्रेडिट पर माल वगैरह तमाम सहूलतें ख़त्म हो जाएंगी। अनायास ही कमलकांत की मुट्ठियाँ भिज गईं। ढाई साल पहले भी कई बार लोगों ने इसी तरह उस पर दबाव डाला, उसे समझाने की कोशिश की थी उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, लेकिन ऐसे किसी भी दबाव के सामने वो कभी नहीं झुका। उसने हमेशा वही किया था जो उसकी अपनी निगाहों में उचित था। मैं कोई बच्चा नहीं हूँ जॉन, वो दृढ़तापूर्वक बोला। मेरी उम्र तीस साल है। अपना अच्छा बुरा समझने की पूरी तमीज़ मुझ में है, इसलिए मैं वही करूँगा जो मुझे अच्छा लगेगा। फिर तनिक रुक कर मुस्कुराया। सलाह के लिए धन्यवाद। तुम्हारी जानकारी के लिए बताता हूँ। सुनो, मैं किसी के दबाव या धमकी में आकर झुक जाने वाला आदमी नहीं हूँ। खैर छोड़ो, ये बताओ उस लड़की में ऐसी क्या खराबी है जो यहाँ के लोग उससे इस कदर नफरत करते हैं?
उसमें तमाम खराबियाँ हैं बॉस। करीब छः साल पहले उसकी माँ का देहांत हो गया था। फिर दो साल बाद, यानी अब से चार साल पहले, वो अपने अपाहिज बाप को छोड़कर यहाँ से भाग गई, क्योंकि मेजर की पेंशन की रकम में वो ऐश नहीं कर सकती थी जो करना चाहती थी। सिर्फ यही बात है? और भी दर्जनों बातें हैं बॉस। अगर हज़ारों बातें हों तब भी किसी खूबसूरत जवान लड़की को मैं सिर्फ इसलिए गलत करार नहीं दे सकता जॉन, क्योंकि उसने अपने अपाहिज बाप के साथ ज़िंदगी भर बंधे रहने के खिलाफ बगावत कर दी थी। अगर उसके बाप को सहूलियतें चाहिए तो उस लड़की को भी अपने ढंग से एंजॉय करने का हक है, बल्कि दूसरों के मुकाबले उसे ज़्यादा हक है, क्योंकि उस जैसी लड़कियां पिंजरे में बंद करके रखने के लिए नहीं होती। जॉन कुछ नहीं बोला, बस पलकें झपका कर रह गया। कमलकांत ने जीप स्टार्ट की और गेट से बाहर आकर शहर की ओर ड्राइव करने लगा। मालगांव की खाड़ी के किनारे पर स्थित शिवोली मछली व्यवसाय के प्रमुख केंद्रों में से एक था। दो तरफ दलदल से घिरा होने की वजह से वहाँ सैलानी ज़्यादा नहीं पहुँच पाते थे। दलदल इतनी खतरनाक थी कि मछुआरों के अलावा अन्य कोई वहाँ से गुजरने का साहस नहीं कर सकता था। एक ही मेन रोड के दोनों ओर बसे शिवोली से सूर्योदय और सूर्यास्त का बड़ा ही मोहक दृश्य दिखाई पड़ता था। शहर से दूर मौजूद ये छोटे छोटे सातों टापू उस वक्त ऐसे नज़र आते मानो विशाल नीली चादर पर सात पन्ने रख दिए गए थे। शहर से उन टापुओं पर आने के लिए एक पुल से गुजरना होता था। कमलकांत ने उसी पुल के पास वाली बार के सामने जीप रोकी। उस तरफ खाड़ी के एकदम सिरे पर वो शहर की आखिरी इमारत थी। कमलकांत जीप से उतरकर बार में दाखिल हुआ। बार का मालिक जोसेफ अधेड़ उम्र का गोआनी था। वो बहुत ही खुश मिजाज और नेक दिल इंसान था। कमलकांत के व्यक्तित्व, सूझबूझ और मेहनती स्वभाव की वजह से जोसेफ उसे पसंद करता था। उम्र में काफ़ी फ़र्क होने के बावजूद दोनों आपस में हम उम्र दोस्तों की भांति बेतकल्लुफ़ रहते थे। जोसेफ उस वक्त काउंटर साफ कर रहा था। बार में कोई ग्राहक नहीं था। आओ आओ, मैं कई दिनों से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ, कहाँ गायब हो गए थे? कमलकांत एक स्टूल पर बैठ गया। क्या हाल है जोसेफ? उसने सिगरेट निकालते हुए पूछा। मज़े में हूँ, जोसेफ उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए बोला। तुम सुनाओ कैसा चल रहा है? First class. <laughs> सच? कमलकांत तनिक चकराया। क्या मतलब? उसने सिगरेट जलाने के बाद पूछा। मतलब बाद में पूछना, पहले ये बताओ क्या पियोगे? कमलकांत और ज़्यादा चकराया। जोसेफ जानता था वो आमतौर से बियर ही पिया करता था, फिर क्यों पूछ रहा था? तुम नहीं जानते मैं क्या पीता हूँ? जानता हूँ, फिर क्यों पूछ रहे हो? जोसेफ ने बियर की बोतल और एक गिलास उसके सामने रख दी। मैंने सोचा शायद अब कुछ और पीने लगे हो। कमलकांत को समझते देर नहीं लगी, जोसेफ सिर्फ मजाक नहीं कर रहा था, ज़रूर कोई बात थी। क्यों? उसने गिलास में बियर डालते हुए पूछा। अब क्या कोई खास बात हो गई है?
सारे शहर में तुम्हारे चर्चे हैं और तुम मुझसे पूछ रहे हो? कमलकांत अब उसका आशय समझ गया। हो ये बात है। हाँ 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 यही बात है। क्या ये सच नहीं? कमलकांत ने गहरी सांस ली। नहीं, वो बियर का बड़ा सा घूंट भरने के बाद बोला, यानी तुम्हारा नलिनी पिंटो से कोई चक्कर नहीं चल रहा? नहीं। जोसेफ ने विचारपूर्वक उसे देखा। इसका मतलब जो कुछ मैंने सुना वो गलत है? कमलकांत ने बियर का गिलास खाली करके नीचे रख दिया। हाँ, वो बोला, फिर सिगरेट का गहरा कश लेने के बाद पूछा, तुम्हें यकीन नहीं? आ, मजाक की बात दूसरी है कमल, जोसेफ संजीदगी से बोला, वरना तुम अच्छी तरह जानते हो मैं कहीं सुनी बातों पर यकीन नहीं करता। ये बात शुरू से ही मेरे गले के नीचे नहीं उतर रही थी। तो फिर सीधे सीधे क्यों नहीं पूछ लिया था? आदत से जो मजबूर हूँ। कमलकांत ने गिलास में और बियर डाली। तुम्हें इस बारे में किसने बताया जोसेफ? उसने पूछा। वास्को ने? जोसेफ ने सहमति सूचक सर हिलाया। हाँ, मैं समझता हूँ ये अफवाह भी उसी की फैलाई हुई है। उसका ऐसा करने की वजह बता सकते हो? वो साला हलकट शुरू से ये समझता है नलिनी के साथ सारा शहर ऐश कर चुका है, उसे ही वो हासिल नहीं हुई, बस यही वजह है, जोसेफ ने कहा और फिर थोड़ा रुकने के बाद बोला, वो कमीना पूरा सांप है, तुम उसके मुंह मत लगना कमल। उसमें हालांकि जान तो एक मच्छर जितनी है, लेकिन वो हरामजादा इधर की उधर लगाकर फसाद खड़ा कराने में पूरा माहिर है। खैर कुछ भी सही, जोसेफ मानना पड़ेगा लड़की है ज़ोरदार। कमलकांत ने और ज़्यादा जानकारी हासिल करने की नीयत से उसे प्रोत्साहन दिया। जोरदार की बात करते हो, लाखों में एक है, लाखों में। जोसेफ बड़े ही उत्साहित स्वर में बोला, अगर ऐसा ना होता तो भला इस शहर को छोड़कर क्यों जाती? जानते हो, जाने से पहले वो कहा करती थी, इतनी बड़ी स्टार बनेगी कि बम्बई की तमाम फिल्म इंडस्ट्री पर छा जाएगी। लेकिन नतीजा तुम्हारे भी सामने है, लौट के बुद्धू घर को आए वाली बात है, क्योंकि उसमें और सब कुछ तो है, लेकिन दूसरी सिने तारिकाओं से कई गुना ज़्यादा है, लेकिन टैलेंट के नाम पर जीरो है, बिल्कुल जीरो। कमलकांत सोचने लगा, नलिनी ज़रूर जानती होगी कि नाकामयाब होकर लौटने पर यह शहर उसका कैसा स्वागत करेगा, फिर भी वो वापस लौट आई। ज़रूर कोई बेहद तगड़ी वजह रही होगी जिसने उसे दोबारा यहाँ आने पर मजबूर कर दिया। वो ये मानने को तैयार नहीं था कि नलिनी इसलिए वापस आ गई क्योंकि टैलेंट न होने की वजह से फिल्म लाइन में कामयाब नहीं हो सकी थी। फिल्म बम्बई की फिल्म इंडस्ट्री में आधे से ज़्यादा लोग ऐसे ही थे जिनका टैलेंट नाम की चीज़ से ज़रा सा भी रिश्ता नहीं था, फिर भी ऐश कर रहे थे।
क्या उसके नाकामयाब होकर लौटने की वजह से ही हर कोई उसके सर पर सवार होने को तैयार है? उसने पूछा। इस जैसे शहर के लिए इतना ही काफ़ी है। तुम्हारी बातों से तो ऐसा लगता है जोसेफ। कमलकांत उसे और ज़्यादा प्रोत्साहन देते हुए बोला, जैसे वो लड़की शहर के हर आदमी के साथ हम बिस्तर हो चुकी हो। जोसेफ मुस्कुराया। ऐसा समझने वाले तुम पहले आदमी नहीं हो, वो बोला। चार साल पहले जब ये लड़की यहीं थी, शहर का कोई आदमी ऐसा नहीं था जो ये नहीं समझता था। हर एक का यही ख्याल था कि सिर्फ उसके अलावा बाकी सब नलिनी के साथ मौज मेला कर चुके हैं। लेकिन मैं यकीनी तौर पर जानता हूँ हकीकत नहीं है ये सब। अलबत्ता ये बिल्कुल सच है कि उस उस वक्त हर कोई इस लड़की को पाने के लिए मरा जा रहा था। जब किसी की भी दाल नहीं गली तो सबने अपने दिल की भड़ास निकालने के लिए और दूसरों पर रौब मारने के लिए एक एक करके करीब दो दर्जन आदमियों ने नलिनी को हासिल कर चुकने के मनगढ़ंत किस्सों का खुलेआम प्रचार करना शुरू कर दिया था। बस बात फैल गई और एक मिनट, कमलकांत ने टोका, दो दर्जन आदमियों के खामा खां झूठ बोलने वाली बात कुछ जमती नहीं यार। आखिर दो चार की बातों में तो सच्चाई भी ज़रूर रही होगी। वो तमाम लफंगे और नकारा किस्म के आदमी थे, उनमें से किसी की बात में कोई सच्चाई नहीं थी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि नलिनी बिल्कुल दूध की धुली थी। दरअसल मनगढ़ंत किस्सों के सच समझे जाने की भी एक वजह थी। जोसेफ काउंटर पर थोड़ा आगे झुक गया और अपेक्षाकृत धीमे स्वर में बोला, तुम गोमेश को जानते हो? कमलकांत ने सर हिलाकर सहमति दी। वही ना जो फौजदारी के मामलों का वकील है? हाँ हाँ वही। जोसेफ पूर्ववत धीमे स्वर में बोला, यहाँ से भागने से पहले नलिनी उसकी सेक्रेटरी थी। हालांकि गोमेश की वकालत उन दिनों नाम मात्र के लिए ही चलती थी, लेकिन इसके बावजूद वो और नलिनी रात को नौ नौ बजे तक उसके ऑफिस में बंद रहते थे। गोमेश की बीवी के अलावा सारा शहर इस बात को जानता था। फिर एक दिन उसे भी पता चल गया। वो बड़ी बेढब किस्म की औरत है। इस बात से इस कदर आपस से बाहर हुई कि उसने गोमेश की ही पिस्तौल से गोमेश पर ही गोली चला दी। गनीमत सिर्फ इतनी रही कि गोली गोमेश के कंधे से रगड़ती हुई निकल गई। उसी रात नलिनी मछलियों से लदे पणजी जाने वाले एक ट्रक पर पर बैठकर यहाँ से भाग गई। अगली सुबह गोमेश के ऑफिस की सेफ खुली पाई गई। पुलिस इंस्पेक्टर डिसूजा को जांच करने पर पता चला कि सेफ रात में खोली गई थी और खोलने वाला उसका कॉम्बिनेशन जानता था। गोमेश और उसकी बीवी के अलावा जिस तीसरे व्यक्ति को कॉम्बिनेशन की जानकारी थी वो थी नलिनी पिंटो। इसलिए पुलिस इंस्पेक्टर रॉबिन डिसूजा ने समझा कि सेफ खोलने वाली वही थी।
उसकी जगह अगर तुम होते तो क्या तुमने ऐसा नहीं समझना था? ये तो बिल्कुल सीधी और साफ नज़र आने वाली बात थी। जोसेफ बोला, लेकिन गोमेश ने नलिनी के खिलाफ चोरी की रिपोर्ट लिखाने से साफ इनकार कर दिया। गोमेश के ऐसा न करने की वजह से तो सबको पूरा यकीन हो गया था कि उसके नलिनी के साथ नाजायज़ ताल्लुकात थे, इसलिए वो उसे बचाना चाहता था। मगर बात ख़त्म होने के बजाय और भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, क्योंकि गोमेश की बीवी मारिया रॉबिन डिसूजा की छोटी बहन है। उसने सारे फसाद की जड़ नलिनी को ठहराया और उसी दिन से उसका दुश्मन बन गया। अब नलिनी वापस आ गई है और रॉबिन डिसूजा भी यहीं है, इसलिए देर सवेर लड़की की शामत ज़रूर आएगी। इसका मतलब है डिसूजा उसे किसी झूठे केस में फंसा देगा। कुछ ना कुछ तो ज़रूर करेगा। वो चुप बैठने या भूल जाने वाला आदमी नहीं है। इसलिए मैंने तो लेकिन मैंने तो सुना है वो बड़ा ही कर्तव्य परायण, कुशल और ईमानदार पुलिस है। तुमने ठीक से ही सुना है। ऐसा होने के अलावा वो बेहद महत्वाकांक्षी भी है। उसकी सर्विस के पाँच या चार साल बाकी हैं और रिटायर होने से पहले वो पदोन्नति पाने के लिए मरा जा रहा है। उसके लिए दिक्कत की बात यह है कि पूरी सर्विस में कोई ऐसा बड़ा मामला उसके हाथ ही नहीं लगा कि अधिकारियों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर सके। दूसरी बार इस थाने में उसकी पोस्टिंग हुई और लगता है इस दफ़ा भी बेचारे को निराश ही यहाँ से जाना पड़ेगा। तो क्या नलिनी को किसी झूठे केस में फंसाने से उसकी महत्वाकांक्षा पूरी हो जाएगी? भाई मैंने तो ये नहीं कहा। फिर देखो, मान लो उसके हाथ कोई ऐसा बड़ा केस लग जाता है जिसमें फंसने के बाद नलिनी का बच पाना नामुमकिन हो, तो वो ऐसा मौके को हरगिज़ तो नहीं छोड़ेगा। वैसे भी जाति दुश्मनी की वजह से वो जब चाहे उसे परेशान कर सकता है। कमलकांत उसके इस विचार से सहमत नहीं था। रॉबिन डिसूजा जैसे जिम्मेदार पुलिस इंस्पेक्टर से ऐसी ओछी हरकत की अपेक्षा नहीं की जा सकती थी। लेकिन इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता था कि अगर वो चाहे तो नलिनी को किसी बखेड़े में फंसाना उसके लिए मुश्किल ज़रा भी नहीं था, और इस बात को नलिनी भी बखूबी समझती होगी। फिर उसने जानते बूझते हुए यहाँ वापस लौटने की बेवकूफ़ी क्यों की? इसकी तो सिर्फ एक ही वजह हो सकती थी। नलिनी के लिए बम्बई में कोई ऐसा बड़ा खतरा पैदा हो गया था जिसके मुकाबले में उसने ये खतरा छोट ये खतरा छोटा लगा और वो ऐसे माहौल में लौटने पर मजबूर हो गई जहाँ ज़िल्लत और रुसवाई के अलावा कुछ नहीं मिलना था। उसके बाप को जानते हो जोसेफ? उसने पूछा। मैं बारह साल से शहर में हूँ, लेकिन उससे कभी नहीं मिला। वैसे मैंने सुना है वो कोई छप्पन साल का अपाहिज आदमी है। सोने के अलावा उसका सारा वक्त अपनी व्हील चेयर पर गुजरता है। उसके जानने वालों का कहना है वो खुशमिजाज आदमी है, लेकिन मैं नहीं मानता। पंद्रह साल से एक ही कमरे में कैद रहने वाला कोई भी आदमी खुशमिजाज कैसे हो सकता है?
कमलकांत ने ताज्जुब से उसकी ओर देखा। पंद्रह साल से? हाँ। हुआ क्या था? वो अपाहिज कैसे हुआ? अरे सन उन्नीस सौ बासठ के चीनी आक्रमण के दौरान वो फौज में मेजर था। दुश्मन की बिछाई हुई एक बारूदी सुरंग पर उसका पैर पड़ जाने से वो बुरी तरह घायल हो गया था। उसके बाकी जख्म तो ठीक हो गए, लेकिन उसके बाएं पैर का अंगूठा और तमाम उंगलियां सेप्टिक हो जाने की वजह से काट देनी पड़ी। फिर उसे फौज से रिटायर कर दिया गया। यहाँ आने के बाद उसने फिशिंग का धंधा शुरू कर दिया। उसके पास इस इलाके में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली मोटर बोट थी। एक दिन जब वो अपनी मोटर बोट से अपने टापू पर उतर रहा था तो फिसल गया और बोट और घाट के बीच फंसकर बुरी तरह बेचारा कुचला गया। उसके सर पर गंभीर चोट आई थी। उन दिनों टापुओं पर पहुंचने के लिए पुल नहीं बना था। जब तक दूसरे लोग अपनी बोट लेकर वहां पहुंचे और उन्होंने मेजर को खींच कर बाहर निकाला, तब तक इसकी हालत चिंताजनक हो चुकी थी। आसपास कोई अच्छा अस्पताल भी उन दिनों नहीं था। मेजर को पहले पणजी और फिर बम्बई ले जाया गया। उसकी जान तो बचा ली गई, लेकिन सर में गंभीर चोट लगने से उसकी स्पाइनल कॉर्ड को भी गहरा आघात पहुंचा और टांगों में पैरालिसिस हो गया था। इस तरह बेचारा मेजर पिंटो हमेशा के लिए अपाहिज हो गया। उसकी बीवी वो कोई छः साल पहले मर चुकी है। उसे मैंने कई बार देखा था। पढ़ी लिखी और बहुत ही समझदार किस्म की औरत थी। शक्ल, सूरत, कद, बुत और खूबसूरती में बिल्कुल नलिनी जैसी थी। वो गोआनी थी? नहीं, पंजाबी थी। मेजर ने अपने किसी अफसर की बेटी के साथ लव मैरिज की थी। अच्छा ये बताओ, नलिनी के बम्बई चले जाने के बाद चार साल तक मेजर की देखभाल किसने की थी? डिमेलो ने। वो कौन है? मेजर का एक पुराना नौकर है। तो क्या वो अब भी मेजर के पास रहता है? और जाएगा कहाँ मुफ्तखोर? एक अपाहिज दूसरा मुफ्तखोर, जोड़ी बढ़िया है। ठीक उसी क्षण बास्को बाहर बार में दाखिल हुआ। कमलकांत के आखिरी शब्द उसने भी सुन लिए थे। कान है बढ़िया, वो अपनी पैंट ऊपर खिसकाता हुआ शरारती ढंग से बोला, नलिनी पिंटो! और कमलकांत की बगल में पड़े स्टूल पर बैठ गया। कमलकांत को ताप तो आ गया, लेकिन उसने उस फटीचर आदमी के मुंह लगना मुनासिब नहीं समझा। एक विस्की और दो जोसेफ, वो बास्को की मौजूदगी को सरासर नज़रअंदाज करता हुआ बोला। जोसेफ ने काउंटर से खाली बोतल उठाई और उसकी जगह दूसरी बोतल खोलकर रख दी। लगता है टूरिस्ट आने शुरू हो गए, बास्को की वजह से जोसेफ ने बातचीत का विषय बदलते हुए बोला। आज सुबह मैंने नीली फिएट कार देखी थी। बड़े आकर्षक व्यक्तित्व वाला एक आदमी उसे चला रहा था। मैंने भी देखा था उसे, बास्को हस्तक्षेप करते हुए बोला। मैंने उससे बातें भी की थी। ही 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 और खीसे निपोड़ते हुए पूछा, जानते हो किसको ढूंढ रहा था?
तुम जाकर अपना काम क्यों नहीं करते? तुम्हारी बदबू से मेरा सर फटने लगा है, जोसेफ उसे डांटते हुए बोला। लेकिन बास्को ने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। वो आदमी नलिनी पिंटो को ढूंढा था। वो कमलकांत को कोहनी से ठोका लगाते हुए बोला, उसने मुझे बताया था, वो तुमसे भी मिला था और तुमने उससे कहा था कि नलिनी पिंटो का कभी नाम भी नहीं सुना। तुम बड़े उस्ताद हो, उल्टा उसी से पूछ रहे थे नलिनी कौन है। <laughs> कमलकांत अपना गिलास काउंटर पर रखकर बास्को की तरफ मुड़ा। अगर तुम ढंग की बातें नहीं कर सकते बास्को, तो बेहतर होगा कि चुपचाप बैठो। जवाब में बास्को ने पुनः खीसे निपोड़ दी। सच बात बेढंगी लगती है बरखुरदार, वो आंखें मारता हुआ बोला। वैसे नलिनी के साथ तुम जो खिचड़ी पका रहे हो ना, उसे छुपाए रखने के लिए मैं तुम्हें दोष नहीं देता। बस इतना चाहता हूँ उस खिचड़ी में मुझे भी हिस्सा ज़रूर दे देना, क्योंकि उस जालिम के हुस्न पर फिदा होने वाले तुम ही पहले आदमी नहीं हो। उस खूबसूरत जिस्म के तलबगारों की गज भर लंबी लिस्ट में इस नाचीज़ का नाम तुमसे बहुत ऊपर है, इसलिए उस पर तुमसे पहला हक मेरा। अचानक कमलकांत के दिमाग में गुस्से को ज़बरदस्त लहर दौड़ गई। वो और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर पाया और अगले ही क्षण वो हो गया जो वो किसी भी कीमत पर नहीं करना चाहता था और जिसे न करने की ढाई साल पहले वो बाकायदा कसम खा चुका था। उसका मुट्ठी की शक्ल में बंधा दाया हाथ अपने आप में उसके जिस्म की पूरी ताकत समेटे तेज़ी से बास्को के चेहरे की ओर लपका। कमलकांत को फ़ौरन अपनी गलती का एहसास हो गया, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। वजनी घूसा बास्को की नुकीली ठोड़ी पर पड़ा। पल भर के लिए उसके चेहरे पर गहन आश्चर्य के भाव दिखाई दिए। फिर उसका हल्का फुल्का जिस्म स्टूल से उछला। उसका सर काउंटर के किनारे से टकराने से बाल बाल बचा। फिर वो दूर फर्श पर जा गिरा और निश्चल पड़ा रह गया। कमलकांत स्टूल से खड़ा हो गया। वो सर से पांव तक कांप रहा था। ओफो, जोसेफ बड़बड़ाया, इतना प्रचंड घूसा मैंने कभी किसी को मारते नहीं देखा बाय गॉड। जोसेफ, इसे देखो यार, कमलकांत फंसी सी आवाज़ में बोला। जल्दी करो प्लीज़, देखो यार, क्या ये ठीक है? जोसेफ ने पानी का भरा जग उठाया, काउंटर के पीछे से निकला और बेहोश पड़े बास्को के ऊपर झुक गया। घबराओ मत, वो कमलकांत की ओर पलट कर बोला, सिर्फ बेहोश हुआ है। फिर उसके कांपते हाथों की ओर इशारा किया, लेकिन लगता है तुम्हारे हाथों में चोट आई है। नहीं, कमलकांत कड़वाहट भरे स्वर में बोला, काश मैंने इसे बहुत पहले ही तोड़ दिया होता।
जोसेफ ने जग का पानी बास्को के सर पर उलट दिया, लेकिन कमलकांत परिणाम देखने के लिए वहाँ नहीं रुका। वो बाहर से निकल गया और बाहर खड़ी अपनी जीप में आ गया। कमलकांत को अपनी इस हरकत पर जितना अफसोस था, उससे ज़्यादा उसे खुद पर गुस्सा आ रहा था। वो आया क्यों? यहाँ बैठा क्यों? अब बास्को की बात बर्दाश्त क्यों नहीं हुई? अगर नलिनी के बारे में सुनी गई बातों पर एतबार किया जाए तो वो इस काबिल नहीं थी कि उसकी हिमायत की जाती। वो पक्का अहद कर चुका था कि कभी किसी पर हाथ नहीं उठाएगा। अपनी इस बात पर उसने ढाई साल तक अमल भी किया था। इस दौरान अपनी जाति वजह से मार कुटाई की नौबत आने पर भी वो हमेशा हाथ जोड़कर वक्त को टालता रहा। लोगों ने उसे डरपोक कहा, मगर उसने बुरा नहीं माना। बुरी से बुरी बात भी वो हंसकर टाल गया था। और अब एकाएक वो इस कदर आपे से बाहर हो गया कि बेहुदा शहर की घटिया बार में एक बदनाम लड़की की खातिर एक घृणित टैक्सी ड्राइवर पर हाथ उठाने की बेवकूफ़ी कर बैठा। आखिर उसे हो क्या गया था? क्या उस लड़की से उसे सचमुच कुछ लगाव हो गया था? क्या बास्को ने ठीक कहा था? क्या वो सचमुच नलिनी के जिस्म को पाने का ख्वाहिशमंद था? कमलकांत इन्हीं विचारों में घिरा बैठा पुल की ओर ताक रहा था। सहसा उसकी निगाह पुल पर आते एक विशालकाय आदमी और उसके साथ वाली स्थूलकाय स्त्री पर पड़ी। उसने उनकी ओर हाथ हिला दिया। वो दोनों मछुआरा जॉनी और उसकी बीवी थे। जॉनी उसका बंधा हुआ ग्राहक था। उसकी वर्कशॉप में के पीछे घाट पर अपनी मोटर बोट में डीजल डलवाने आता रहता था। पिछले कुछ दिनों से उसकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी, इसलिए उसकी तरफ कुछ ज़्यादा ही उधार हो गया था। लेकिन सभी मछुआरे लेन देन के मामले में बड़े खड़े थे, इसलिए कमलकांत कभी उससे तकाजा नहीं करता था। जब उनके पास पैसे आते वो खुद ही दे जाया करते थे। दोनों उसकी जीप के पास आ पहुँचे। लगता है इस दफ़ा अपनी रकम की फ़िक्र बढ़ गई, जॉनी बोला। कमलकांत जबरन मुस्कुराया। नहीं जॉनी, तुम्हें आते देखा तो बुला लिया था। जानता हूँ, अगर ऐसा ना होता तो तुम यहाँ जम नहीं सकते थे। तुम्हारी मिलनसारिता और ईमानदारी ने मुझे तो जैसे खरीद लिया है दोस्त। धंधा कैसा चल रहा है जॉनी? ठीक ही है, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। और आजकल दलदल कैसी है? सूख गई है, जॉनी बोला। पहले कभी इतनी खुश्की इस इलाके में मैंने नहीं देखी थी। कमलकांत जानता था कि दलदल देखने में चाहे जितनी खुश्क नज़र आए, फिर भी मछुआरों के अलावा किसी और का वहाँ जाना खुदकुशी करने जैसा था। उन लोगों के भूल भुलैया जैसे अप, अपने अलग रूट थे, जिनकी जानकारी सिर्फ उन्हीं लोगों को थी। कमलकांत अपनी वर्तमान मनःस्थिति में किसी से बातचीत करने की तीव्र आवश्यकता अनुभव कर रहा था, इसलिए उसने जॉनी को इशारा करके बुलाया था।
मैं भी एक बार तुम्हारे साथ दलदल की सैर करना चाहता हूँ, वो कुछ कहने की गर्ज से बोला। जॉनी ने गौर से कमलकांत को देखा। जब उसे यकीन हो गया कि वो मजाक नहीं कर रहा था तो जॉनी मुस्कुराया। जब चाहो मैं तुम्हें ले जा सकता हूँ। हम लोग तो वहीं रहते हैं। उस एकांत जगह की भी अपनी खूबसूरती है, अपना अलग आकर्षण है, जिसे सिर्फ हम मछुआरे ही समझ सकते हैं। शायद यही वजह है कि हमारे अलावा कोई और वहाँ जाना नहीं चाहता। खैर, तुम जब कहोगे मैं तुम्हें घुमा दूँगा। शुक्रिया, मैं जल्दी ही किसी दिन प्रोग्राम बनाऊँगा। ज़रूर बनाना। तुम जितनी कड़ी मेहनत करते हो उसे देखते हुए तुम्हारे लिए सैर सपाटा भी ज़रूरी है। जॉनी ने अपनी पत्नी का इशारा किया। ये खाना बहुत बढ़िया बनाती है, इसके हाथ की बनी मछली और केकड़े खाओगे तो सब कुछ भूल जाओगे। कमलकांत मुस्कुराया। तब तो मैं ज़रूर चलूँगा। जॉनी जाने के लिए बढ़ा, फिर ठिठक गया और विचारपूर्वक कमलकांत की ओर देखने लगा। तुम वास्को को जानते हो? वही गंदा और मरियल सा आदमी जो टैक्सी चलाता है। कमलकांत ने प्रश्नात्मक दृष्टि से उसकी ओर देखा। हाँ जानता हूँ, लेकिन तुम किस लिए पूछ रहे हो? मैं जानना चाहता हूँ उस टैक्सी ड्राइवर को मोटर बोट की क्या ज़रूरत हो सकती है। क्या मतलब? कमलकांत ने असमंजसतापूर्वक उससे पूछा। कल उसने मेरे छोटे भाई पीटर की मोटर बोट किराए पर लेने की कोशिश की थी। हालांकि वो बतौर किराया उतनी ही रकम देने को तैयार था जितनी की मोटर बोट की कीमत है, लेकिन पीटर को अपनी मोटर बोट से बहुत लगाव है, इसलिए उसने साफ इनकार कर दिया। उसने अच्छा किया, वास्को ने उसे किराए के नाम पर एक पैसा भी नहीं देना था। किराया तो सारा ही पेशगी मिल रहा था। वास्को दे रहा था? नहीं, उसके साथ एक और आदमी था। कौन आदमी था? पीटर ने उसे पहले कभी नहीं देखा। वो गोआनी भी नहीं था। पीटर के बताने के मुताबिक वो ठिगने कद का भारी बदन वाला आदमी था। उसके सर के बीच का भाग गंजा था और उसके बाएं गाल पर कान से ठोड़ी तक लंबा जख्म का निशान था। देखने में तो वो टूरिस्ट सा नज़र आता था। अचानक जॉनी का लहजा राजदराना हो गया। पीटर का कहना है कि उसकी पैंट की दाई जेब कुछ इस ढंग से उभरी हुई थी कि उसमें पिस्तौल वगैरह रखी मालूम होती थी। कमलकांत ऐसे हुलिये वाले किसी आदमी को नहीं जानता था। मैं ऐसे किसी आदमी को नहीं जानता जॉनी। अरे जानता तो मैं भी नहीं हूँ, जॉनी बोला। फिर सवाल ये है कि वो आदमी इतना ज़्यादा किराया क्यों दे रहा था और मोटर बोट की उसे किस लिए ज़रूरत थी? ये भी भला मैं कैसे बता सकता हूँ? तगड़ा कोई घोटाला है ज़रूर। हाँ, हो सकती है ये बात भी। जॉनी चंद क्षण चुपचाप खड़ा रहा। फिर अचानक वो इस ढंग से मुस्कुराया मानो कोई मज़ेदार बात याद आ गई।
अब चौथे टापू पर जा रहे हो? कमलकांत चकराया। चौथा टापू? हाँ, फौजी पिंटो के घर। कमलकांत एकाएक जवाब नहीं दे सका। मुझे तो सुनकर बड़ी भारी खुशी हुई थी, जॉनी अपनी झोंक में कहता गया। उसकी बेटी के साथ सचमुच तुम्हारी जोड़ी खूब जमेगी। खुद बाप की दुआ से तुम्हारा धंधा भी बढ़िया चल रहा है।